हाँ तो भाई क्या हाल चाल, राम राम भाई सबसे पहले आप लोगों को। तो भाई आज के इस वाले वीडियो में अपन बात करने वाले हैं किया की सेल्टोस के बारे में। तो भाई वीडियो का एंड तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, भाई सारे डाउट क्लियर कर दूंगा kia seltos को लेके। तो भाई वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। तो भाई बात कर लेते हैं अपने इस गाड़ी के बारे में। स्टार्ट करते हैं भाई लुक से। फ्रंट में आप देखें तो भाई लुक काफ़ी चेंज हो चुका है इस गाड़ी का। सबसे पहले जो आपको है नई हेडलाइट देखने को मिलने वाली है, नई बम्पर देखने को मिलने वाला है, नया फॉग लैम्प देखने को मिल, मतलब नी नहीं करते करते पूरी गाड़ी चेंज हो गई है फ्रंट से। और हेडलाइट की बात करें तो आपको जो डे टाइम रनिंग डीआरएल पहले ऊपर से जॉइंट होती थी, अब भाई नीचे से नीचे की तरफ से जॉइंट होती हुई देखने को मिलने वाली है। और हेडलाइट के बारे में तो बात करें तो भाई अब आपको जो है हेडलाइट में इंप्रूवमेंट देखने को मिलने वाला है, क्योंकि भाई kia seltos की काफ़ी कंप्लेंट्स थी कि भाई हेडलाइट अच्छी नहीं है, तो भाई अब इसकी हेडलाइट भी अच्छी होने वाली है, तो उसके मामले में तो गाड़ी इंप्रूव होगी ही। आपको जो है नई डे टाइम रनिंग डीआरएल जैसा मैंने आपको बता ही दिया, और नई ग्रिल आपको देखने को मिलने वाली है। आप देखें तो आपको एडास का सेंसर भी देखने को मिलने वाला है, जिसकी मदद से भाई आपको जो है लेन की assist, lane departure warning, adaptive cruise control ऐसे हाईटेक फीचर्स आपको देखने को मिलने वाले हैं। साइड की बात करें तो भाई आपको जो है साइड में लगभग लगभग सेम डिज़ाइन है, और आपको जो है सिर्फ अलॉय का डिज़ाइन चेंज होते हुए देखने को मिलने वाला है साइड से। ये तो हो गई साइड की बात, रूफ रेल वगैरह वगैरह सब एक जैसी आपको देखने को मिलने वाली है। रियर से बात करें तो आपको जो है मेजर चेंज देखने को मिलने वाला है, क्योंकि भाई रियल की जो आपको टेल लाइट है वो आपको चेंज होती हुई देखने को मिलने वाली है। क्योंकि भाई kia seltos में भाई काफ़ी लोग बोलते थे कि उनको रियल लुक पसंद नहीं है, तो भाई वो डेफिनेटली इस वाली गाड़ी की रियल लुक काफ़ी पसंद करने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी के स्ट्रक्चर चेंजेस के बारे में। तो भाई लगभग लगभग स्ट्रक्चर में कोई चेंज नहीं है, लगभग क्या भाई कोई चेंज ही नहीं है इस गाड़ी में। और बेस मॉडल से आपको सिक्स एयरबैग हाल फिलहाल आ रहे हैं, वैसे ही आपको देखने को मिलने वाले हैं। फीचर चेंजेस की बात करें तो भाई फीचर में आपको जो है नई पैनोरामिक डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है, पैनोरामिक सनरूफ नहीं पैनोरामिक डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है। जॉइंट डिस्प्ले जो हाल फिलहाल एक्स यू सेवन हंड्रेड में आती है या आपके लो मर्सिडीज में आती है, वैसी आपको देखने को मिलने वाली है। और आप जो बात करें न्यू गियर नॉब आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है, जो आपको जो है जगुआर टाइप में देखने को मिलता था, वैसा आप गाड़ी में इस वाली गाड़ी में भी देखने को मिलने वाला है। आपको जैसा मैंने बताया ही इस गाड़ी में एडास भी आने वाला है। एडास लेवल टू आपको किया इंट्रोड्यूस करेगा, जो कि इसके राइवल क्रेटा में भी आने वाला है। स्टीयरिंग व्हील राउंड होने वाला है, अब आपको जो फ्लैट बॉटम पहले आता था वैसा स्टीयरिंग व्हील अभी देखने को नहीं मिलने वाला है। और दोस्तों आपको इस गाड़ी में 64 कलर की एम्बिएंट लाइट देखने को मिलने वाली है, जैसी मर्सिडीज में आती है। और बात करें अब इस गाड़ी के इंजन ऑप्शंस की तरफ, तो आपको जो है तीन इंजन ऑप्शन इस गाड़ी में देखने को मिलने वाले हैं। 1.4 लीटर टर्बो जो कि जनरेट करेगा 158 bhp and 253 Nm of torque, जो कि पेयर होगा 7 स्पीड डीसीटी के साथ। दूसरे ऑप्शन की बात करें तो आपको जो है 1.5 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन देखने को मिलने वाला है, जो कि जनरेट करेगा 113 bhp and torque जो है इसकी 144 Nm of torque ये गाड़ी जनरेट करेगी, और जो कि पेयर होगा 7 स्पीड आईवीटी के साथ। अब आ जाते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी के मोस्ट फेमस ऑप्शन की तरफ, जो कि है इस गाड़ी का डीजल। डीजल की बात करें तो आपको जो है 115 bhp and 250 Nm of torque निकालेगा, अब दोस्तों आपको जो इसमें एक चेंज मिलने वाला है कि डीजल में, अब डीजल में आपको मैनुअल हटा दिया गया है, सिक्स स्पीड आईएमटी आएगा या सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। और आपको जो एक मैं पिक्चर शो कर रहा हूँ डार्क kia seltos की, आप देखो भाई डिस्प्ले में दिख रही होगी। और लॉन्च डेट की बात करें तो आपको जो इस गाड़ी की लॉन्च डेट अप्रोक्स 2023 के एंड में या 2024 के स्टार्टिंग या फर्स्ट क्वार्टर में आपको इस गाड़ी का लॉन्च देखने को मिलने वाला है। price की बात करें तो अभी जो हाल फिलहाल kia seltos के price काफ़ी बढ़े हुए हैं, अभी और बढ़ने वाले हैं। बेस मॉडल की बात करें तो आपको जो तीस हज़ार तक price बढ़ते हुए देखने को मिलने वाले हैं और टॉप मॉडल की बात करें तो आपको जो है फिफ्टी थाउजेंड तक price बढ़ते हुए देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों आज की इस वाली वीडियो में इतनी था। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए भाई राम राम सबको जानने को।